हेलो वीडियो में आपके लिए ब्लू डायमेंड के नॉन इस्टिक कुपेर के रिव्यू लेकर आए हूँ यह एक अप्पम मेकर है यह लॉग लाइफ है इसकी यह लो गैस कंज्यूम करता है पिजर्व नुट्रिशन इन फूर्ड और फ्रे कुकिंग कर सकते हैं आप इसमें मैक्सिमम नुट्रिशन फ्रॉम यूर फूर्ड यह 12 मन्थ वारेंटी के साथ आता है जैसे कि इसके डिपे पे भी लिखा हुआ है और इसकी जो एमार्पी दिखा रही है वो है 639 रूपीज आपको दिख रहा होगा 639 रूपीज पर मैंने इसे एमेजॉन से खरीदा था औ प्रोड़क तरह पहुस सके है इसका बॉक्स है इसके अंदर मुझे क्या क्या मिला था आपको दिखा दीखा देवी है इसके अंदर आपको यह अपंप्मेकर मिलजाता है इसका कलर जो है पूर रेट कलर का है ने, सात में यह किस्पेक्चुला मिल जाता है, जिसे आप इसली अपने अपम को पलट सकते हैं, जो भी आप बनारहे हो तो यह अब फ्री उला था, सात में उसे मुझे यह लीड मिल गया है, और उपर यह तो आप इसे इससे भी वाश कर सकते हैं या फिर जो आप रेगुलर इसक्रबर मतलब यूज करते हैं अपने बर्दं को वाश करने के लिए आप उसे भी यूज कर सकते हैं तो आइए अब इस प्रोडक्त के बारे में जान लेते हैं यह हमें लीट के साथ मिलता है तो और जो यह है यह काफी अच्छे क्वाल्टिक लीड है ऐसा नहीं कि बहुत पतला ऐसे करने से यह मूड जा है तो ऐसा कुछ नहीं है जैसे कि आप देख रहे हैं यह नॉनिस्टिक यह काफी कम उल यूज करता है यह पी एफ ओ ए फ्री माटेरियल से बना हुआ है जो आपके खाने को हामफुल टॉक्सिन और केमिकल से दूर रखता है यह लॉंग लास्टिंग मेटेरियल से बना हुआ है ऐसा इसकी डिटेल में लिखा हुआ है जैसे कि मैंने अब आपको पर दिखाया यह काफी लाइट वेट है बहुत ज्यादा इसका वेट नहीं है इसके उपर जर्मन कोटिंग की गई है इसको क्लीन करना बहुत एज़ी है यह लाइट डूरेबल हैवी अल्मूनियम से बना हुआ है विद जर्मन नॉनिस्टिक कोटिंग अंदर का इंटीरिय के इसको हिट नहीं होतरा है कि अब नचरा कि इसको आप CC आपे आपको इसे चैनली इसके दोडियो और सिर्धी नहीं करना है आप इसे किसी भी लोहे की चीस्टिंग वन्ना हो निकल जाता है आपको इसे नॉर्मली अपने डिस्वॉसर शे धो देना है किसी भी स्पॉंज से आपको इसे इसली बस किसी भी डिस्वॉसर से आप इसको अराम से धो दे और कभी भी आप जैसे पकाए हैं तो फौरन इस बरतन को जाके पानी में ना डाले, इसको ठंडा होने के बाद आप इसको दोए, इसको फौरन आप पानी में ना डाले, आप इसमें कई चीज बना सकते हैं, अपंप बना सकते हैं, ढोगला बना सकते हैं, इटली बना सकते हैं बना में। इसकी हैं। से लिंक मैं रोपर क्लिक आसे बना रेशिपी की सामें कारण जानक्तृ दितने लिदा सकते। और इसकी प्राइस भी काफी अफोटेबल है जैसे कि आप देख रहे हैं पर इसकी जो कॉलिटी है वो मुझे इतनी खास नहीं लगी जैसे कि आप अभी देख रहे हैं यह बिल्कुल लेया है अभी मैंने इसको यूज नहीं किया है तो आप इसकी कोटिंग देख रहे होंगे कि यहां पर थोड़ी सी इतनी अच्छी फिनिशिंग नहीं है इसमें देख रहा हूंगा है बहुत जादा इसकी फिनिशिंग अच्छी नहीं है इसमें तोटल दो तीन चाह पांची साथ नो दा सिगार बाला है इसमें पकाते वक आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि जब क्या अच्छी का सबिंगा है नहीं प्काते है तो आपको कोई भी चीज के चीज को जल्दी पलत दें क्यूंकि वह जल्दी कूख होगाघाता है उसमें यह ड़गत लगता है, और ढें हीट लगता है कि यह हीट नहीं होगता है क्योंकि अधों फिलिछा पयको फिलिगाफ अपम बना रहे है तो उसमें बैटे डालें गया फिर आपको इसको कवर करके दो मिनिट तक आपको इसको लो फ्लेम पर गुप करना है उसके बाद आप देखेंगे वो थोड़ा सा फूल जाएगा तो आपको इस तरह से उसके साइट को पहले अलग करना है फिर इस तरह से और राउंडाउं अपम बनके तयार हो जाएगा कोई भी चीज आप इसमें बना सकते हैं आप इसमें लिट्टी भी बना सकते हैं तो यह काफी अच्छा है अगर कम प्राइस में आप अपम मेकर चाहते हैं तो यह काफी अच्छा प्रोड़क है कम प्राइस में अगर आप जादा इंवेस्ट करना चाहते हैं तो फिर आप खोई भी अच्छे कंपणी का अपपमेकर ले सकते हैं तो यह थी मेरी रिव्यू इस प्रोड़क के बारे में अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले सब्सक्राइब करने के बाद बेल आपके क्लिक करें ताकि आपको मेरे हाल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहें सी यू अन मैं नेक्स वीडियो तिल देन बाई बाई झाल झाल